नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं RRB ALP के एग्जाम डेट के बारे में कि कब तक CBT 1 का एग्जाम हो सकता है। पूरा हम लोग डीपली एनालिसिस करेंगे और इसके अलावा और भी महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात करेंगे कि आपको कैसे तैयार होना है, अब लास्ट अंतिम महीने में कितना कुछ तैयार करना है, किस प्रकार से करना है। तो RRB ALP जो वैकेंसी आई थी असिस्टेंट loco pilot की, इसमें आप जानते हो पहले तो शुरुआत में कम वैकेंसी आई, फिर आगे इंक्रीज की गई, अब 18,799 प्लस पद हैं। 2018 में मैं सिलेक्टेड भी रहा हूं, तो आपको आप में से जो लोग नए आए होंगे उनको नहीं पता होगा वैसे तो जानकारी के लिए बता दूं, क्योंकि क्या होता है ना कि कभी-कभी लोग कमेंट करने में मर्यादा भूल जाते हैं, तो कि तू कौन होता है डेट बताने वाला वगैरह वगैरह। तो ध्यान से सुनिएगा, ये भी जहाँ भी जो एनालिसिस कराई जा रही है, जो बताई जा रही है, उसमें काफ़ी रिसर्च भी है, अनुभव भी है, और वो सब मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। लेकिन उसके बाद भी फिर भी मैं आपको अंतिम में यही कहूँगा कि रेलवे वालों का कोई भरोसा नहीं, चाहे ट्रेन लेट हो उसके मामले में या एग्जाम डेट के मामले में, दोनों में ये लोग लेट करते हैं। चलिए तो लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूर और इन्फॉर्मेशन कि सीजीएल की डेट अनाउंस हो गई है। देखिए एसएससी सीजीएल की अगर जो लोग फॉर्म भरे होंगे, फिलअप किए होंगे, तो अपडेट हो जाइए भाई, कमर कस लीजिए। एग्जाम डेट आपका अनाउंस हो गया है और एग्जाम जो होगा आपका ये 9 सितंबर से शुरू होकर के 26 सितंबर तक होने जा रहा है। सीजीएल की बड़ी वैकेंसी है और इस बार फॉर्म भी जबरदस्त भरे गए हैं। फॉर्म की संख्या अगर बात करूं तो 36 लाख से ज़्यादा फॉर्म पड़े हुए हैं सीजीएल का इस बार का। पिछले 7 सालों में सबसे ज़्यादा फॉर्म पड़े हैं। तो आपको बहुत ही केयरफुली, बहुत ही अच्छे तरीके से लगन के साथ लग जाना है और अब अंतिम महीने में किस प्रकार से तैयारी करनी है इस पर जुट जाइए। इसकी भी अगर आपको होगे तो स्ट्रेटजी वीडियो में लाऊंगा। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले देखो, मॉक टेस्ट अगर नहीं लगाते हो तो अब लगाना शुरू कर दो, चाहे सीजीएल का एग्जाम तैयारी कर रहे हो या फिर किसी रेलवे के एग्जाम की, क्योंकि मॉक टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। मॉक टेस्ट आपको ये अनुभव कराता है कि आप जो चैप्टर पढ़े हो वो उसमें से क्वेश्चन आ रहा है तो आप कर पा रहे हो कि नहीं। फॉर एग्जाम्पल आप कोई एक चैप्टर पढ़े और आपको लगा कि हाँ यार अब तो आ रहा है, उस टाइप का क्वेश्चन वहां पर एग्जाम्पल्स में दिखा, आपने उसको सॉल्व कर लिया फटाफट से। क्यों? क्योंकि आपने जस्ट अभी उसको पढ़ा तो आपको लगा हाँ ये आ रहा है। लेकिन जब आप सभी क्वेश्चंस के साथ मिक्सअप के साथ उसके बीच में अगर वो टाइप का क्वेश्चन देखते हो तब आप वो कर पाते हो कि नहीं, ये आपको जानकारी देता है मॉक टेस्ट। इसलिए मॉक टेस्ट सॉल्व करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आप जानते हो टेस्ट बुक जो है इसमें बहुत अच्छा से मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर रहा है। टेस्ट बुक पास प्रो जो है ये जिन लोगों ने नहीं लिया है इसको लेकर के ज्वाइन कर लो भाई। देखो जब भी कोई ऑफर ऑफर भी आता है बड़ा तो उसमें भी बहुत ज़्यादा करके सौ डेढ़ सौ का ही डिस्काउंट रहता है, तो उसके लिए दस दिन पंद्रह दिन वेट करने का क्या मतलब है। और अभी भी अभी आप वैसे MJT coupon code use करते हो तो बारह परसेंट का डिस्काउंट तो आपको मिल ही रहा है।
आप ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के बाद डेली, अब अगर जो सीजीएल वाले हो तो डेली देना शुरू कर दो, और अगर आप एनटीपीसी या अदर वैकेंसीज के हो तो दो दिन में या तीन दिन में एक मॉक टेस्ट तो दे करके चलो। और देने के बाद मॉक टेस्ट ये भी जरूर किया करो कि जो चैप्टर का क्वेश्चन गलत हुआ है, जो चैप्टर का क्वेश्चन नहीं समझ में आया है, उसको आकर पढ़ो, तब अगला जाकर के मॉक टेस्ट दो। लगातार मॉक टेस्ट देते रहने से भी कोई फायदा नहीं है, है ना। केवल सिर्फ मॉक टेस्ट दोगे तब भी कोई फायदा नहीं है। चलिए आते हैं एएलपी पर। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप जाइएगा। एमजेटी कूपन कोड यूज करना हमेशा, जब भी कोई लेना एमजेटी यूज करना, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। एमजेटी पर ही सबसे ज्यादा डिस्काउंट आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए अब इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं RRB ALP के। तो देखिए, जैसे कि आप जानते हो एप्लीकेशन बिगन हुआ था 20 जनवरी से। बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट वगैरह के बाद फाइनली इन्होंने कहा निकालेंगे, और निकाली कितनी, थोड़ी सी वैकेंसी। लास्ट डेट अप्लाई 19 फरवरी तक तो फॉर्म चला फिलअप। उसके बाद फिर इसके बाद नो मॉडिफिकेशन शुरू हुआ 20 से 29 फरवरी तक, फरवरी तक। फिर फोटो सिग्नेचर मई में फिर अपलोड करने का आया, किसी किसी का फोटो एरर आ गया था, उसके लिए मई में ही फोटो अपलोड कराए, अपडेट कराए। Zone wise revised vacancy detail आई चार सात को, चार जुलाई को। फिर इसको जोन चेंज करने का, प्रेफरेंस देने का ये डेट निकाले 29 जुलाई से 7 अगस्त तक का, जो कि कल परसों तक की डेट थी। ये तो RRB ALP का डेट वाइज अभी अपडेट था कि वहां पर क्या-क्या प्रोसेस चल रहा था। अब आप सोचो कि इतने फॉर्म फिलअप हुए हैं और इसमें अभी 7 अगस्त तक ये अपडेट ही करा रहे हैं, तो अब इनके पास जो डाटा जाएगा, अब ये डाटा पर ये एनालिसिस करेंगे जोन वाइज। उसके बाद फिर चूंकि टीसीएस वालों से ये टेंडर ले रहे हैं, टीसीएस वाले से ही एग्जाम कराएंगे, मोस्ट प्रोबेबली वहीं से ही होगा, और कौन कराएगा इतना बड़ा एग्जाम, वही कराता भी है रेलवे का। तो टीसीएस एग्जाम कराएगा तो टीसीएस और भी एग्जाम करा रहा है। अभी देखो सीजीएल का इंपॉर्टेंट अनाउंस हो गया है डेट। अब सीजीएल का आप देखोगे यहाँ पर तो 9 सितंबर से शुरू होकर के 26 सितंबर तक चल रहा है, ठीक है। 9 सितंबर से 26 सितंबर तक सीजीएल इसको लिया हुआ है। तो भाई जब ये भी तो पूरा ऑल इंडिया करा रहा है एग्जाम, ये पूरा सिस्टम जब रखे रहेगा, बिजी रखेगा, तो फिर इसकी तो डेट मुश्किल है। तो यानी कि आप समझो, और प्लस अभी तो 8 अगस्त चल रहा है, अब 8 अगस्त से आगे के 10-15 दिन तो संभव नहीं है। 10-15 दिन के बाद बचेगा केवल वही 10 दिन का गैप। 10 दिन के गैप में RRB ALP का एग्जाम हो जाएगा, ये तो नहीं ही पॉसिबल है, क्योंकि अभी कोई इसका सुगबुगाहट नहीं दिख रहा। एटलीस्ट ये 15 से 20 दिन पहले डेट बताएंगे, ठीक है, 15 से 20 दिन पहले डेट बताएंगे, फिर 4 दिन पहले एडमिट कार्ड जारी करेंगे, सॉरी 4 दिन पहले, हाँ एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा और 10 दिन पहले आपका आ, ये पता लग जाएगा एग्जाम सिटी वगैरह। तो 15 से 20 दिन पहले जब डेट अनाउंस करेंगे तो वो 15 से 20 दिन पहले कब होगा?
अभी होना चाहिए, लेकिन अभी तो सिस्टम बिजी चल रहे हैं सब, तो तो अभी तो इनका अपडेशन भी नहीं है, इसलिए आप मान करके चलो सितंबर के लास्ट वीक के बाद ही आपका हो सकता है एग्जाम। वैसे तो अगर इनके नोटिफिकेशन की माने, जो ये नोटिफिकेशन जारी किए थे, इसमें ये क्या बताए थे कि भाई हम CBT 1 का एग्जाम जो है ये कब करा देंगे जानते हो, जून से अगस्त के बीच में। ठीक है, अभी सुनते जाओ, ये बोले थे जून से अगस्त के बीच में हम एग्जाम CBT 1 करा देंगे। अभी तो इनका जोन वाइज अभी 7 अगस्त तक का चेंजेस चल रहा है और अभी अगस्त में कोई इनकी संभावना नहीं नजर आ रही है। The second stage CBT are tentatively schedule take place in September. कहे कि सितंबर तक हम CBT 2 भी करा देंगे, और जबकि सच्चाई ये है कि अगर जब एक एग्जाम होगा, जब इनका CBT 1 होगा कराएंगे, तो उसके बाद क्योंकि 7 से 8 दिन लग जाएंगे। अगर मान लो दिन भर में 3 शिफ्ट भी कराते हैं, 60 मिनट में 50, देखो 60 मिनट में 75 क्वेश्चन करने हैं इनको, है ना, आप लोग को, तो 60 मिनट में 75 क्वेश्चन करने हैं। सी एच एस वाले एक दिन में 4 कराते हैं, तो ये भी अगर बहुत मेहनत करेंगे तो 4 करा ले जाएंगे एक दिन में। लेकिन अगर मान लो 4 शिफ्ट ना करा पाए, 3 ही कराते हैं, फिर भी फॉर्म की संख्या ज़्यादा है, तो इस वजह से ये कम से कम 7 से 8, आप मान के चलो 7 से 10 दिन तो लगना ही लगना है CBT 1 कराने में। ठीक है, 7 से 10 दिन अगर लगातार कराते हैं तो। अब ये 7 से 10 दिन कब हो सकता है, बीच में ये गैप मिल रहा है इधर लास्ट अगस्त में, लेकिन संभावनाएं अभी नहीं लग रही हैं। और 9 सितंबर से 26 सितंबर तक सीजीएल वाले पूरा फंसा कर रखे हुए हैं सिस्टम, उसके बाद फिर आगे का डेट बच रहा है। तो उस टाइम पर, लेकिन ये जान लो कि ये ऐसा कर सकते हैं कि चलो जब ये इधर सीजीएल का एग्जाम चल रहा है तो ये डेट अनाउंस कर दिए कि 26 तक इनका चल रहा है, 2 दिन गैप लेकर के चलो 28 से शुरू हो गया एएलपी का, तो ये भी हो सकता है कि इधर डेट क्लियर कर दें, उधर एग्जाम चल रहा है ठीक है, लेकिन 1-2 दिन का गैप देकर फिर एएलपी का शुरू हो जाए, ऐसा हो सकता है। तो 7 से 10 दिन एग्जाम चलेगा अगर मान लो 3 से 4 शिफ्ट पर डे कराते हैं तो। अब जब एग्जाम चलेगा 7 से 10 दिन, तो आप सोचो उसके बाद उसकी 4 दिन के बाद, कम से कम 4 दिन, नहीं तो फिर आप 5 दिन के बाद मानो आंसर की आएगी, फिर उसके बाद 5 दिन चलेगा ऑब्जेक्शन का उसका। ठीक है, ये प्रोसेस होता है, मैं आपको पूरा बता रहा हूँ जो ये प्रोसेस होता है। जैसे कि मान लीजिए एग्जाम चला, एग्जाम चला लेट से मान लीजिए बहुत आ, हम लोग करीब करके मानते हैं 28 सितंबर से, ठीक है। अब फिर से मैं बता रहा हूँ लेट भी हो सकता है और अभी बीच में भी थोड़ा सा स्लॉट बच रहा है, तो हो सकता है इसके बीच में ये करा दें, ठीक है, 9 सितंबर से पहले। और ये अगस्त का लास्ट वीक जो है ये भी बीच का एक गैप बच रहा है, अगर बहुत तेज रेलवे वाले काम करेंगे तब इसमें करा सकते हैं, नहीं तो फिर इनको इसके बाद कराना होगा। अब देखो 28 सितंबर जो है इससे मान लीजिए कराते हैं, एक एग्जाम्पल लेकर के चलते हैं, यहाँ पर एग्जाम्पल ले लीजिएगा, चलते हैं यहाँ पर अगर कराते हैं ये, फिर क्या होगा कि इनको अगर 10 दिन कराए तो ये आप सितंबर के बाद अक्टूबर मान लो 8 अक्टूबर तक ये एग्जाम कराते हैं, फिर यहाँ तक एग्जाम ही होता है इनका, ठीक है। फिर इसके बाद 8 अक्टूबर से 4 दिन या 5 दिन के बाद यानी कि 13 अक्टूबर को आंसर की आएगी। फिर आंसर की पर ऑब्जेक्शन होगा, मान लो जी यहाँ से 20 तारीख तक, 20 अक्टूबर तक यहाँ ऑब्जेक्शन कर, कर दिए, ठीक है, 20 अक्टूबर तक। फिर उसके बाद फिर 30 अक्टूबर के आसपास में ये फाइनल रिजल्ट जारी करेंगे CBT 1 का, या फिर शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को डेट जारी करेंगे कि आप क्वालिफाई हो CBT 2 के लिए, ये जारी करेंगे, ये लिस्ट जारी करेंगे, ठीक है। तो अब ये जारी होगा और ये लंबा हो सकता है, ये 10 दिन में ना आए, हो सकता है आपका 20 दिन लग जाए या 15 दिन लग जाए, क्योंकि ये लंबी लिस्ट होती है। और इस बार आप देख रहे हो 18,000 वैकेंसी है, तो 15 से गुना कर लो तो उतना बुलाएगा। तो यहाँ पर देखो 30 से लेकर के आपका आगे का और हो सकता है कि ये जाए नवंबर में आपका CBT 2 के डेट के, मतलब क्वालिफाइंग के लिए। फिर आपका नवंबर मिड या नवंबर दिसंबर फर्स्ट वीक में तब आपका जाकर CBT 2 हो सकता है। तो CBT 2 के लिए तो निश्चिंत रहो, इतनी जल्दी नहीं होगा। और CBT 1 जो है, CBT 1 जो है यहाँ पर आप अगस्त के लास्ट में, लास्ट वीक में एक, एक स्लॉट बचा है 15 दिन का, अगर उसमें हो गया तो ठीक है, नहीं तो आप समझिए सितंबर लास्ट के बाद होगा, सितंबर लास्ट के बाद होगा। फिर मेरी वही बात जैसे शुरू में ही मैंने बताया, रेलवे वाले हैं और भी डिले कर सकते हैं और भी पहले मतलब ये अगस्त वाले में करना होगा तो ये इसमें कर देंगे, नहीं तो ये और लेट भी कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ऐसे ही इतना पहले ही हो जाएगा, टाइम लगेगा, ये बात ध्यान रखना। पढ़ाई करते रहिए निश्चिंत तौर पर और मॉक टेस्ट लगाते रहिए, स्कोर अपना बढ़ाते रहिए, ठीक है। और आपके लिए ऐसे ही व्हाट्सएप ग्रुप भी एक बनाया गया है जिसमें आप कनेक्ट होकर के, टेलीग्राम ग्रुप वगैरह में कनेक्ट होकर के थोड़ा सा कंपटीशन का माहौल पा पाएंगे कि कैसे लोग बाकी लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। RRB NTPC की जो लोग तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अर्जुन बैच लाया गया है। अर्जुन बैच पर आप अच्छे तरीके से पकड़ आप अपनी बना सकते हो और एनटीपीसी के लिए अभी से तैयारी शुरू कर दोगे तो बढ़िया खासा अच्छा खासा स्कोर आप कर पाओगे। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एमजेटी ऐप पर ये बैच अवेलेबल है, एमजेटी ऐप पर जाकर के इसे आप ले सकते हो। Thank you so much. इस पर आपकी क्या राय है आप लोग कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, आपको क्या लगता है कि कब तक हो सकता है। चलिए, thank you, जय हिंद।